Hello and welcome friend, मेरा नाम है जावेद, आप देख रहे हैं Helpfull Rasta यूट्यूब चैनल। दोस्तों, Indian Railway में train के किराए को लेकर के एक बहुत बड़ा अपडेट निकल कर आ रहा है, इसी के बारे में आज हम बात करेंगे, तो ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, आपको तो याद ही होगा, कुछ महीने पहले अभी एक ऑर्डर जारी किया गया था जिसमें बताया गया था कोरोना काल में जितनी भी स्पेशल ट्रेनें चल रही थी उनका ज़ीरो हटा करके उनको नॉर्मल किराए में कन्वर्ट किया जा रहा है, यानी कि उनका स्पेशल टैग जो था वो हटा लिया गया था और उनसे नॉर्मल किराया वसूल करने के लिए आदेश जारी किया था Indian Railway ने। ज़्यादातर जोनों में ये आदेश का पालन होने लगा था, लेकिन छत्तीसगढ़ की बात करें, दक्षिण पूर्व मध्य railway से होकर गुजरने वाली जितनी भी पैसेंजर, लोकल और मेमू ट्रेनें, उनसे स्पेशल का टैग नहीं हटाया गया है, अभी स्पेशल का किराया ही वसूल किया जा रहा है। बात यहाँ तक बढ़ गई कि बात आ गई हाई कोर्ट तक। हाई कोर्ट में जब ये सवाल पूछा गया डीआरएम से, तो डीआरएम ने बताया अभी टाइम टेबल फिक्स नहीं होने की वजह से, नया टाइम टेबल अपडेट नहीं होने की वजह से ये सभी कुछ दिक्कतें आ रही है, स्पेशल टैग नहीं हटाया गया है। दोस्तों, इस पर याचिकाकर्ता का कहना था कि नॉर्मल किराए को लेकर के Indian Railway पहले ही ऑर्डर कर चुका है, सभी स्पेशल ट्रेनों से जीरो का टैग हटा करके नॉर्मल किराए को लेकर के Indian Railway पहले ऑर्डर कर चुका है। इस पर कोर्ट ने सख्त आदेश जारी किया और एक घोषणा पत्र देने को कहा। डीआरएम ने एक घोषणा पत्र, शपथ पत्र दिया है जिसमें बताया है कि 1 जनवरी 2025 से सभी ट्रेनों को नॉर्मल कर दिया जाएगा, उनसे जीरो का टैग हटा लिया जाएगा, स्पेशल का टैग हटा करके उनसे नॉर्मल किराया वसूल किया जाएगा। अभी तक जो स्पेशल किराया वसूला जा रहा था वो अब नॉर्मल किराया हो जाएगा 1 जनवरी 2025 से। शपथ पत्र में डीआरएम ने यह भी लिखा है कि जितनी भी ट्रेनें कोरोना काल से बंद हो गई थी उनके जोन में, उनको फिर से स्टार्ट करके उनसे नॉर्मल किराया ही वसूल किया जाएगा, स्पेशल टैग हटा लिया जाएगा और पुरानी ट्रेनों को फिर से स्टार्ट कर दिया जाएगा। दोस्तों, ये इंफॉर्मेशन आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ऐसी अपडेट पाने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि कोई भी latest update आए सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Thank you so much for watching.